Hello everyone, welcome to my YouTube channel Study Time Study Education. This is Dipti Yadav. Friends, today is the seventh day of this best 500 MCQ series. ये series SSC, banking, railway NTPC, UPSI, UP police, UP लेखपाल व यूपी ट्रिपल एससी के थ्रू कंडक्ट होने वाले सारे एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी हेल्पफुल सीरीज है। Hopefully you guys will like very much this series. चलिए तो आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। This is your first question. संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए यानी कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के चौहत्तरवें अधिवेशन में पाकिस्तान द्वारा भारत पर लगाए गए मिथ्या आरोपों का जवाब किसने दिया? अब देखिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है आपका बिदिशा मोइत्रो, या फिर सैयद अकबरुद्दीन, या फिर पालोमी त्रिपोली, या फिर इमाम गंभीर। देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा Bidisha Moitto. Option A is the right answer. Okay, ये कौन है बिदिशा मोइत्रो? ये यूएन में भारत की सचिव है। ओके, और जो यूएनजीए है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, इसका जो मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर है वो है मैनहट्टन द्वीप न्यूयॉर्क यूएसए में। ठीक है, और जो इसके प्रेसिडेंट है वो प्रेसिडेंट है तिजानी, सॉरी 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 एक second, Tijjani Tijjani Mohammed Bande, B A N D A, इसको लिखते हैं B A N D E, okay, Bande. ठीक है, ये इसके कौन है? प्रेसिडेंट है। और he is also the Nigerian ambassador to the United Nation. और इनकी uh, मतलब नेशनलिटी क्या है? नाइजीरियन है। ठीक है, तभी तो ये वहाँ से uh, वहाँ के एम्बेसडर है यूनाइटेड नेशन में। क्लियर, तो यहाँ पे option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में आ, कोविंद ने हाल ही में कलर्स पुरस्कार प्रदान कर सम्मानित किया। किसको किया है? ऑप्शन ए वायु रक्षा वाहिनी को, या ऑप्शन बी आर्टिलरी रेजिमेंट को, या option C special frontier force को, या ऑप्शन डी सशस्त्र सीमा बल को। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए वायु रक्षा वाहिनी को। क्लियर, जो राष्ट्र राष्ट्रपति कलर्स पुरस्कार है ये किसी भी सशस्त्र बल संगठन के लिए सर्वोच्च सैन्य सम्मान होता है। और अभी अभी आ, कुछ दिनों पहले मतलब कि 15 दिसंबर 2019 को गुजरात पुलिस को भी प्रेसिडेंशियल कलर से सम्मानित किया गया है, यानी कि राष्ट्रपति ने गुजरात पुलिस को प्रेसिडेंशियल कलर दिया है। ठीक है, और इससे सम्मानित होने वाली यह देश की सातवीं पुलिस है। इससे पहले किसे किसे सम्मान मिल चुका है? एमपी, यूपी, दिल्ली और जम्मू कश्मीर, त्रिपुरा और असम की पुलिस को यह सम्मान दिया जा चुका है। और सातवीं बार मिला था गुजरात पुलिस को। क्लियर, क्योंकि वहाँ पे जो दंगे वंगे हो गए थे उसी में सब लोगों ने पता लगाया था वहाँ की पुलिस ने, तो उसी वजह से इन लोगों को सम्मानित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, चलिए नेक्स्ट है, भारत की तीनों सेनाओं ने संयुक्त रूप से पहला युद्ध अभ्यास स्मेलिंग फील्ड हाल ही में पूरा किया है। यह युद्ध अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया? देखिए यहाँ पे आपके ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, गुजरात या पंजाब या राजस्थान। देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी गुजरात में। क्लियर। इस अभ्यास में army, air force and navy के स्पेशल कमांडो ने एक साथ हिस्सा लिया था। यह पहला मौका था, पहला मौका था जब तीनों सेनाओं के स्पेशल फोर्स ने इस तरह एक साथ युद्ध अभ्यास किया। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है, चीन ने किस तिथि को अपना सत्तरवां राष्ट्रीय दिवस मनाया? ऑप्शन ए तीस नवंबर, ऑप्शन बी एक अक्टूबर, ऑप्शन सी दो अक्टूबर, ऑप्शन सी तीन अक्टूबर। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी कि तीस नवंबर को। और चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग है। और यहाँ की करेंसी है युआन। और चीन के प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका, भारत की भवानी देवी निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं जिन्होंने हाल ही में एक विश्व स्तर प्रतियोगिता में रजत पदक जीता है? तो देखिए ऑप्शन ए है तलवारबाजी, ऑप्शन बी है भाला फेंक, ऑप्शन सी है हैमर थ्रो और ऑप्शन डी है डिस्कस थ्रो। देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए तलवारबाजी। जो भवानी सिंह है इनका पूरा नाम है चडलवाड़ा आनंदा सुंदर रवन भवानी देवी। ठीक है, इन्होंने बेल्जियम में तोरनोई सैटेलाइट तलवारबाजी प्रतियोगिता में महिला साबरे स्पर्धा में व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का कौन सा एक ऐसा समुदाय है जिसमें खाप पंचायत व्यवस्था एक परंपरागत सामाजिक संगठन के रूप में आ, पाई जाती है? तो ये यहाँ पे देखिए आपके ऑप्शन है। ऑप्शन ए है Rajput, option B Gujjar, option C Jat और ऑप्शन डी जाटव। तो देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन सी यानी कि जाट। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से उत्तर प्रदेश में सबसे कम बोली जाने वाली भाषा है। तो ऑप्शन ए है Sanskrit, option B Urdu, option C Bhojpuri, option D है हिंदी। और देखिए यहाँ पे कह रहे हैं सबसे कम बोली जाने वाली, तो सबसे कम बोली जाती है संस्कृत। ठीक है, फिर संस्कृत से थोड़ी ज़्यादा बोली जाती है उर्दू। ठीक है, फिर उर्दू से थोड़ी ज़्यादा बोली जाती है भोजपुरी और सबसे ज़्यादा बोली जाती है हिंदी। ओके, तो यानी कि सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली Hindi, then Bhojpuri, then Urdu, then Sanskrit. सबसे कम बोली जाती है संस्कृत। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में किस धर्म के अनुयायी सबसे कम हैं? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए इस्लाम धर्म, ऑप्शन बी हिंदू धर्म, ऑप्शन सी बौद्ध धर्म, ऑप्शन डी पारसी धर्म। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा, क्योंकि यहाँ क्या पूछ रहा है सबसे कम, तो सबसे कम है पारसी के, ठीक है। और सबसे ज़्यादा किसके हैं? सबसे ज़्यादा हिंदू धर्म के हैं, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले हिंदू धर्म, देन मुस्लिम, उसके बाद आते हैं फिर सिख, देन ईसाई, फिर उसके बाद जैन, फिर बौद्ध, और सबसे कम आते हैं, सबसे कम है पारसी, ठीक है। तो सबसे लास्ट नंबर है किसका? पारसी का। पारसी से कम कौन है? बुद्ध है, ओके। और फर्स्ट सेकंड पे ये दोनों है, सबसे ज़्यादा हिंदू है, हिंदू के बाद इस्लाम धर्म है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में रक्षा गलियारा का केंद्रित क्षेत्र होगा। तो option A Purvanchal, option B Madhya, option C पश्चिमी, ऑप्शन डी बुंदेलखंड। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी बुंदेलखंड। अभी एक फरवरी 2018 को जो आम बजट पेश हुआ था उसी में दो रक्षा गलियारा बनाने का निर्णय लिया गया था। तो उसमें फर्स्ट था तमिलनाडु में, जो कहाँ बनेगा? तमिलनाडु के चेन्नई और बेंगलुरु में, ठीक है। और सेकंड था यूपी में। तो यूपी में कहाँ कहाँ बनना है? यूपी में ये गलियारा छः छः शहरों से होकर निकलेगा। कहाँ कहाँ? लखनऊ, कानपुर, आगरा, अलीगढ़ और झांसी और चित्रकूट। क्लियर। चलिए, और अभी बुंदेलखंड में मतलब उन्होंने जो हमारे पीएम मोदी हैं उन्होंने इसकी आधारशिला भी रखी थी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, किस राज्य की पुलिस का आदर्श वाक्य है सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा? Option A Orissa police, option B Rajasthan police, option C Gujarat police, option D UP police. तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यूपी पुलिस। चलिए नेक्स्ट, और जो ये यूपी पुलिस है ना, ये भारत की ही नहीं इवन पूरे विश्व की सबसे बड़ी आ, सबसे बड़ी पुलिस सेवा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जनसंख्या ही काफ़ी ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली कि वहाँ की जो पुलिस होगा, पुलिस सेवा होगी वो सबसे बड़ी सेवा है पूरे विश्व की। चलिए नेक्स्ट, भारत में सबसे कम लिंगानुपात किस राज्य का है? Option A Haryana, option B Jammu Kashmir, option C Punjab, option D Rajasthan. तो देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी कि हरियाणा। यहाँ का है एट फिफ्टी सेवन। देखिए जो ये लिंगानुपात है, सेक्स रेशियो, वो कैसे देखते हैं कि वन थाउजेंड मेल्स पर नंबर ऑफ फीमेल्स कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे हरियाणा में वन थाउजेंड मेल्स पर नंबर ऑफ फीमेल्स कितना है, एट फिफ्टी सेवन। और जम्मू कश्मीर में ये है एट नाइन्टी फाइव, और पंजाब में है ये एट सिक्सटी थ्री, और असम में है ये नाइन ट्वेंटी टू। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई? ऑप्शन ए 1950, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौवन। तो देखिए आपको पता होगा कि जो जनगणना है वो हमारे यहाँ कब से शुरू हुई थी? वो हुई थी अठारह सौ बहत्तर से। और किसने शुरू करवाई थी? लॉर्ड मेयो ने। क्लियर। और उसके बाद जो अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुई है जनगणना हमारे यहाँ, वो उसके बाद हर दस साल बाद जनगणना होती है। और जो अठारह सौ इक्यासी में हुई थी वो किसने करवाई थी? वो लॉर्ड रिपन ने करवाई थी। तो इसीलिए लॉर्ड रिपन को जनगणना का जनक कहा जाता है, because इसी के समय से यानी कि अठारह सौ इक्यासी से भारत में रेगुलर जनगणना स्टार्ट हो गई थी। क्लियर। तो इसीलिए जो ये उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना है ये भारत में स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना है। और वैसे देखा जाए तो ये आठवीं जनगणना होगी। क्लियर। और जो अभी 2011 की जनगणना हुई है ये वैसे पंद्रहवीं जनगणना है अकॉर्डिंग टू 1872 की जनगणना। और लेकिन अगर ये देखा जाए स्वतंत्र भारत की तो स्वतंत्र भारत की ये सातवीं जनगणना थी 2011 वाली। क्लियर। और हाँ चलिए अब तो सारे फैक्ट हो गए इसके, चलिए नेक्स्ट बताते हैं। जनगणना 2011 का शुभंकर क्या, शुभंकर क्या था? ऑप्शन ए प्रगणक देश, ऑप्शन बी प्रगणक शिक्षिका, ऑप्शन सी संगणक शिक्षिका और ऑप्शन डी प्रगणक अनुशासन। तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी प्रगणक शिक्षिका। ठीक है। और इसका जो आदर्श वाक्य था वो था हमारी जनगणना हमारा भविष्य। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट है जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल साक्षरता दर कितनी थी? तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी 73%। ठीक है, जिसमें मेल्स का था 80.9% एंड फीमेल्स का था 64.6%। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है, वर्ष 2011 के अनुसार भारत में पुरुषों की जनसंख्या कितनी है? ऑप्शन ए 58.75 करोड़, ऑप्शन बी 62.3 करोड़, ऑप्शन सी 42.8 करोड़, ऑप्शन डी 69.8 करोड़। तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी 62.32 करोड़। ठीक है, इसमें मेल का है, फीमेल का है इसमें 58.7 करोड़। क्लियर। फीमेल्स का 62.32 करोड़ और फीमेल्स का 58.7 करोड़। चलिए नेक्स्ट है, किस भारतीय किसे भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है? Option A Alexander Cunningham, option B John Marshall, option C Mortimer Wheeler और ऑप्शन सी है ऑप्शन डी है जेम्स प्रिंसेप। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए अलेक्जेंडर कनिंघम। इन्होंने 1861 में इसकी नींव रखी थी और उस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड केनिंग था, ठीक है। और लॉर्ड केनिंग के बारे में कुछ और एक्स्ट्रा जानकारी आप लोगों को दे देती हूँ मैं कि जो लॉर्ड केनिंग था इसी के समय में ही 1856 में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम यानी कि विडो रीमैरिज एक्ट पास होकर आया था। हालांकि ये जो विडो रीमैरिज बिल था, इसको जो विधेयक था इसको लेकर तो आया था लॉर्ड डलहौजी, बट इसके बाद ये चला गया तो इसने पास नहीं करवा पाया था। तो पास किसके समय हुआ था? लॉर्ड केनिंग के समय। और इसी के समय में क्या हुआ था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी लॉर्ड केनिंग के ही समय में, है ना। और लॉर्ड केनिंग के ही समय में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट यानी कि भारत शासन अधिनियम आया था, ठीक है, जिसके तहत घोषणा हुई थी कि अब भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन नहीं चलेगा, इवन महारानी विक्टोरिया का शासन चलेगा। और यहीं से भारत में क्राउन रूल की शुरुआत हुई थी। इसीलिए भारत के जो गवर्नर जनरल थे उनका पद समाप्त हो गया था और भारत का वायसराय, उनको भारत का वायसराय कहा जाने लगा था। क्लियर? और क्योंकि ये किस वजह से, क्योंकि जो महारानी विक्टोरिया थी वो भारत की, उनको भारत की सामग्री सामग्री कहा जाने लगा था। क्लियर? और ईस्ट इंडिया कंपनी को बंद कर दिया गया था। और इसी के समय में लॉर्ड केनिंग के ही समय में क्या हुआ था, सबसे पहली बार भारत में बजट पेश किया गया था 1860 में, है ना। और इसी जब बजट पेश किया गया था तभी उसी समय से ही इसने इन, इनकम टैक्स की शुरुआत की थी। तो इसीलिए लॉर्ड केनिंग को आयकर का जनक भी कहा जाता है। क्लियर? चलिए ये थे लॉर्ड केनिंग के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट। अब चलिए नेक्स्ट जॉन मार्शल के बारे में बात करते हैं। तो जॉन मार्शल हैं, इनका पूरा नाम है John sir John Hubert Marshall और ये भी 1902 से यानी कि 1902 से 1928 तक आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक थे, ठीक है। और जो मार्टिमर मार्टिमर व्हीलर हैं ये भी इसके आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के ही महानिदेशक रहे हैं। कब ये रहे हैं? 1944 में, ठीक है। और जो ये जेम्स प्रिंसेप थे ये क्या थे, ये इन्होंने सबसे पहले जो खरोष्टी लिपि थी और ब्राह्मी लिपि थी, इन्होंने 1837 में सबसे पहले इसको पढ़ने में सफलता प्राप्ति प्राप्त की थी। इसीलिए जो अशोक के शिलालेख हैं तो उनको सबसे पहले जेम्स प्रिंसेप ने ही पढ़ा था 1837 में। क्लियर? और जो देखिए ये भारतीय पुरातत्व है, बट इन्होंने अलेक्जेंडर फ्लेम जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे इन्होंने इस विभाग की स्थापना नहीं की थी। जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, इसकी स्थापना की थी 1905 में लॉर्ड कर्जन ने। क्लियर? चलिए नेक्स्ट।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा स्थल घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? Option A Alamgir, option B Lothal, option C Mohenjodaro, option D Banawali. अब देखिए, अगर हम बात करें आलमगीर की, तो जो आलमगीर है ये कहाँ है? ये यूपी में है, हिंडन नदी के किनारे। तो ये तो आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। और बात करें लोथल की, तो लोथल कहाँ है? ये गुजरात में है, भोगवा नदी के किनारे। अगर मोहनजोदड़ो, तो मोहनजोदड़ो ये पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के लरकाना जिले में पड़ता है। और यहाँ रिवर कौन सी पड़ती है? इंडस रिवर पड़ती है, ठीक है, यानी कि सिंधु नदी पड़ती है। तो ये भी नहीं है, तो आपका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन डी बनावली। ये जो बनावली है ये हरियाणा में स्थित है और ये हड़प्पा का स्थल है जो यहीं पर घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है ये, ठीक है। कौन? बनावली। क्लियर? तो option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट है, बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित हैं? ऑप्शन ए आत्मा संबंधी विवाद, ऑप्शन बी ब्रह्मचर्य, ऑप्शन सी धार्मिक कर्मकांड, ऑप्शन डी आचरण की शुद्धता व पवित्रता। तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी आचरण की शुद्धता, शुद्धता व पवित्रता। Option D is the right answer. Clear? और गौतम बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया या एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है। क्लियर? नेक्स्ट नेक्स्ट है, स्यादवाद किससे संबंधित है? तो देखिए option A Charvaka, option B Jain और ऑप्शन सी है बौद्ध, ऑप्शन डी है सांख्य। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी कि जैन, ठीक है। देखिए ये स्यादवाद है, इसका अर्थ होता है सापेक्षतावाद, ओके। और यह जैन धर्म के अंतर्गत किसी व्यक्ति के गुण को सम, गुण को समझने, समझाने और अभिव्यक्त करने का सापेक्षिक सिद्धांत होता है। क्लियर? और स्यादवाद को अनेकांतवाद और सप्तभंगीवाद के नाम से भी जाना जाता है, सप्तभंगी का सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, किसको? स्यादवाद को। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट है, भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या है, यानी कि भागवत संप्रदाय में भक्ति के कितने रूप हैं? तो ऑप्शन ए है seven, option B eight, option C nine, option D ten. तो देखिए आपको पता होगा कि भागवत संप्रदाय में मोक्ष प्राप्ति के लिए नवधा भक्ति को मान्यता दी गई है। तो यहाँ पे हमारा कौन सा राइट ऑप्शन होगा? Option C is the right answer, यानी कि नौ भक्ति को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, अभिलेखीय साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खुदवाई गई थी। Option A Anga, option B Banga, option C Kalinga और ऑप्शन डी है मगध। तो देखिए यहाँ पे आपका और राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी कि कलिंग में। ठीक है, जो खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख है ना, उसी से हमें पता चलता है कि नंद, जो नंद वंश का राजा था महापद्म नंद, उसने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। और इसके हाथी गुम्फा अभिलेख के अनुसार नंद राजा महापद्म नंद है, वो जिनसेन की प्रतिमा उठा ले गया था। कहाँ से? कलिंग से। और वहाँ ले जाकर और कलिंग में एक नहर का निर्माण कराया था उसने। ठीक है, कलिंग में एक नहर का निर्माण कराया था उसी से, जिनसेन की प्रतिमा से। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रमुख भारतीय नगरों में से कौन सा एक सबसे अधिक पूर्व की ओर स्थित है? तो देखिए जो हैदराबाद है ये है 78 डिग्री और 29 मिनट, 29 मिनट पूर्वी देशांतर। ठीक है, और जो भोपाल है ये है 77 डिग्री और 30 मिनट पूर्वी देशांतर। ठीक है, और जो लखनऊ है वो है 81 डिग्री पूर्वी देशांतर। ठीक है, और जो बंगलुरु है ये है 77 डिग्री और 40 मिनट पूर्वी देशांतर। ये सारे पूर्वी देशांतर पे ही है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन सी, यानी कि लखनऊ, क्योंकि ये एटी, एटी वन डिग्री पे है। बाकी देखिए ये हैदराबाद 78 डिग्री 29 मिनट पूर्वी देशांतर पे है, और भोपाल 77 डिग्री और 30 मिनट पूर्वी देशांतर पर है, और बंगलुरु 77 डिग्री 40 मिनट पूर्वी देशांतर पर है। तो option C is the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट है, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं, इयोजोइक ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है Palaeozoic era, option C Mesozoic era, option D है सेनोजोइक एरा। देखिए जो ये शिवालिक की श्रेणी है इसको बाह्य, बाह्य हिमालय भी कहा जाता है। तो इसका निर्माण आज से 1.7 मिलियन वर्ष पूर्व यानी कि प्लायोसीन एरा में हुआ है। अर्थात प्लायोसीन एरा को ही हम लोग कहते हैं सीनोजोइक एरा। ठीक है, तो ये हिमालय का सबसे दक्षिणी और भौगोलिक दृष्टि से ये सबसे युवा भाग है। ठीक है, जो पूर्व से लेके पश्चिम से लेके पूर्व तक फैला हुआ है। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा होगा हमारा? ऑप्शन डी सीनोजोइक एरा। ठीक है, इसी को प्लायोसीन एरा भी कहते हैं और Cenozoic era. Okay, option D is the right answer. Next है, धूपगढ़ की चोटी स्थित है। देखिए ऑप्शन ए है Satpura range, option B Maikal Maikal range, option C Vindhya range या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। चलिए ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए सतपुड़ा रेंज। ठीक है, जो धूपगढ़ की चोटी है इसकी ऊंचाई है 1350 मीटर। ठीक है, ये सतपुड़ा जो सतपुड़ा श्रेणी है उसकी सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, और यह पंचमढ़ी में है, और पंचमढ़ी कहाँ है? पंचमढ़ी है मध्य प्रदेश में। और जो धूपगढ़ की चोटी है ये महादेव श्रेणी पर स्थित है।
और जो सतपुड़ा पर्वत है ये एमपी, गुजरात और छत्तीसगढ़ तक फैला हुआ है। क्लियर। चलिए अब बात करते हैं मैकाल रेंज की। तो जो ये मैकाल रेंज है ये भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में है। ये सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला की पूर्वी भुजा है। क्लियर। नेक्स्ट विंध्य रेंज, जो विंध्य रेंज है ये ऐसे विंध्य पर्वत श्रृंखला का वो भारत के पश्चिम पश्चिम मध्य में स्थित है, जो भारत को उत्तर भारत और दक्षिण भारत में डिवाइड करता है। ठीक है, कौन? विंध्य रेंज, विंध्य जो पर्वत है वो। और ये गुजरात, एमपी व बिहार के सासाराम तक जाता है और यहीं पे बिहार के सासाराम में ही विंध्याचल पर्वत पर कैमूर पहाड़ी पड़ती है। ठीक है, चलिए ठीक है, ये हो गए तीनों। चलिए नेक्स्ट बताती हूँ। नेक्स्ट है कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है वे हैं। ऑप्शन ए धौलाधर एवं पी तथा पीर पंजाल, रणज्योति तथा नगटिब्बा, लद्दाख तथा पीर पंजाल, मध्य हिमालय तथा शिवालिक। तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, धौलाधर तथा पीर पंजाल। जो कुल्लू घाटी है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है और यह एक हिमालय की आ, ये हिमालय की एक घाटी है। जो ब्यास नदी है ना वो इसी घाटी में मनाली से आगे बहती है। ठीक है, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन ए धौलाधार तथा पीर पंजाल। चलिए, this is the end of the analysis. Thank you for watching.